नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, योग प्रशिक्षण कोर्स भाग सैतालीस के अंदर आप सबका हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आज का जो आसन है वह है पर्वतासन। पर्वतासन बहुत ही सरल आसन है, सभी कर सकते हैं, बड़े बुजुर्ग सभी कर सकते हैं और इसके लाभ बहुत ज़्यादा हैं। तो ध्यान से समझेंगे इसी आसन के बारे में विस्तार से। पर्वतासन पर्वतासन का शब्दार्थ एवं नामकरण कैसे पड़ा? पर्वत का अर्थ होता है पहाड़। इस आसन में साधक के शरीर की आकृति पहाड़ के सदृश समान हो जाती है, अतः इसे पर्वतासन कहते हैं। दूसरा, इसका नामकरण, नाम जो है संस्कृत में पर्वतासनम, हिंदी में पर्वत आसन और अंग्रेजी में Mountain Pose के नाम से जाना जाता है। अन्य नाम भी इसके हैं, जिसके अंदर आता है वियोगासन, भयंकरासन। इस तरह से भी इसे आपके नाम इसको पढ़ने में सुनने में मिलेगा। पर्वत आप देख रहे हैं कैसे चोटी बीचों बीच, ऐसे ही आप चित्र में पीछे आसन में देख रहे हैं। हमारे शरीर की आकृति भी इस तरह से बनती है, तो इसको बनने के कारण इसे पर्वतासन Mountain Pose के नाम से जाना जाता है। और पर्वत अपने आप में स्थिरता का प्रतीक है, स्थिर रहता है, इन्हें अचल कहते हैं, चला नहीं चलता। फिर भी ये पुरानी कथाएं हैं, पर्वत चला करते थे, उड़ा करते थे, इंद्र ने इनके पंख काट दिए, वो बातें अलग हैं, पर ये अचल कहलाते हैं, स्थिर कहलाते हैं। ध्यान रहे, हम जब आसन करते हैं हमारे शरीर के अंदर भी ये धैर्यता, अचलता आती है। चलिए हम इसको आगे समझेंगे। सबसे पहले आसन का क्रम जानेंगे। पर्वतासन इसमें पूरा तीन प्रकार से किया गया है, तीन विधियां हैं, तीन प्रकार के क्रम चित्र मैं आपको दिखाऊंगा। ये एक प्रकार है जो आप चित्र देख रहे हैं, ये एक पर्वतासन का प्रकार है। इसका विधि हम आपको भी समझाने जा रहे हैं। इस आसन को करने के लिए सर्वप्रथम पैरों को सामने फैलाते हैं, फिर दाएं पैर को उठाकर बाईं जांघ के ऊपर रख देते हैं। ये काम करना। उसके बाद पाँव का तलवा ऊर्ध्वमुखी रहे तथा एड़ी का अग्रभाग के निचले हिस्से को स्पर्श करें और इसी तरह से दूसरे पाँव से भी करें। यानी आप पद्मासन लगाना है। पद्मासन में जैसे हम जाते हैं आते हैं, उसी तरह से आपने पहले पद्मासन अच्छे से लगाना।
पर ध्यान इतना है, एड़ी आपकी आपस में मिली रहे। पाँव के तलवे ऊर्ध्वमुखी हो गए, ऊपर देख रहे हैं। दोनों हाथों को पूरक यानी श्वास भरते हुए धीरे धीरे दोनों तरफ से उठाते हुए सिर के ऊपर दोनों हाथों की अंगुलियों को परस्पर फंसा करके अथवा नमस्कार की मुद्रा में ले आए। दो प्रकार हो गए, या तो इंटरलॉक लगा करके आप तब खींचें, ठीक, या फिर नमस्कार मुद्रा के अंदर आकर के इनको ऊपर की ओर खींचना है। इस तरह से यहाँ दो प्रकार बन जाते हैं। और फिर सिर तथा पीठ को बिना जोर लगाए, सिर को, पीठ कमर को बिना जोर लगाए सीधा रखने का प्रयास करें और श्वास प्रश्वास आपने सामान्य रखना है। अंतिम अवस्था के अंदर दोनों घुटने भूमि से तथा भुजाओं को कानों से स्पर्श करके रखें। घुटने भूमि पर टिके रहें, चित्र में देख रहे हैं, स्पर्श भूमि पर रहें, उठे ना। और दूसरा, अपने कानों के हाथ स्पर्श किए हुए होने चाहिए, दूर ना हो। काल अवधि 30 सेकंड से 1 मिनट तक रोकें अथवा 2 से 3 बार दोहराएं। 10 सेकंड के अंतराल में इसे आप बदल सकते हैं। 10-10 सेकंड के अंतराल में आप 2 बार, 3 बार, 4 बार, जितनी बार आप कर पाते हैं करना है। इस तरह से ये आसन आपको अच्छे से कर लेना। अब देखेंगे आसन का चित्र, जो मैं कह रहा था ये 3 प्रकार के चित्र बनते हैं। पहला, आप हाथों को जोड़ते हैं एक प्रकार। दूसरा, हाथों को इंटरलॉक लगा करके पूरा खींच के रखना, यह आपका प्रकार 2 बनता है। प्रकार 3 के अंदर इस तरह से बीचों बीच आप उठाना, गर्दन विशेष ध्यान रखिए हाथों के बीच में है, ठीक। इस तरह से भी आप माउंटेन का पोज बना सकते हैं। तीन प्रकार के चित्र आप देखें, चित्रों को ध्यान में रखना, आकृति बने। अब इन चित्रों के माध्यम से इन आसन जब हम करेंगे, इस मुद्रा में जब आएंगे तो इनका शरीर पर प्रभाव पड़ता है। इसी प्रभाव के लिए हम इन शरीर में इन आकृतियों को धारण करते हैं। पहले हम शारीरिक प्रभाव को समझेंगे। यह शारीरिक सबलता और शांति प्रदान करने में सहायक है, आपके शरीर में शांति देता है। ये प्राणवायु की आवश्यकता को कम कर देता है और श्वास नियंत्रण के लिए उपयुक्त आसन है। पद्मासन अपने आप में एक विशिष्ट आसनों में गिनती है। सिद्ध आसन आते हैं पद्मासन और सिद्धासन। पद्मासन इसमें लगने से कारण प्राणवायु का प्रवाह अपने आप कमर से होते हुए सीधा और ग्रेविटी गुरुत्वाकर्षण की कमी होने के कारण, गुरुत्वाकर्षण का भार आगे न होने के कारण ऑक्सीजन पर श्वास पर नियंत्रण होने लगता है।
ये बहुत बड़ा इसका एक वैज्ञानिकता है इस आसन की। दूसरा, जोड़ों के दर्द को धीरे धीरे नष्ट कर देता है, क्योंकि शरीर में प्राण वायु बढ़ेगा, घुटने अपने आप ठीक होंगे, पेशीय तनाव शरीर का कम होगा, पूरा साइड में पार्श्व की मांसपेशियों से लेकर भुजाएं ऊपर चोटी तक शरीर में पूरा खिंचाव है। रक्तचाप जब आप करते हैं घट जाता है, इससे ये बात भी ध्यान रखना है, बढ़ता नहीं घट जाता है इस आसन के अभ्यास से। और दूसरा, अत्यधिक ठंड से, ठंड में इसे लगाने से गर्मी का संचार होने लगता है। पद्मासन का भी एक स्वभाव है, जब ये शरीर में लगाते हैं तो शरीर में गर्मी बढ़ने लगती है। आप सोचेंगे रक्तचाप कैसे घटता है, यानी कुल मिला के बैलेंस देता है और प्राणवायु का स्तर इतना गिर जाता है, इतना कम होता है, जिससे शरीर में अपने आप श्वसन का तनाव जन्य जो बीपी हाई होता है वो कम हो जाता है और आपका रक्तचाप कम होने लगता है। इस तरह से इसको समझिए। दूसरा आता है, इसके बाद हमारे शरीर पर जो प्रभाव है, आगे देखिए शारीरिक रूप से, इससे त्रिकास्थि गुदास्थि प्रदेश की तंत्रिकाएं मजबूत होती हैं, मजबूत बनती है। ये कंपवात, जिनमें कंपन पार्किंसंस देता है, ग्रीवा रोग, गर्दन का, कंधों का रोग जिनको होता है, संधिवात, जोड़ों का दर्द का रोग, आंत्रवृद्धि है, आंत्रवृद्धि की समस्याएं आजकल बहुत होती जा रही हैं, कब्ज बढ़ती जा रही है, गठिया रोग बढ़ता जा रहा है, फील पाँव, जिनके पाँव का एक फील पाँव रहता है, स्टेप जैसे होते हैं बिल्कुल, और फाइलेरिया आदि रोगों में ये लाभकारी अभ्यास है, बहुत ही अच्छा है इसका अभ्यास। ये मेरुदंड को सबल और पाचन क्रिया को मजबूत बनाता है और तथा अपान वायु को शक्ति प्रदान करने वाला ये अभ्यास है। इस अभ्यास को करते समय उड्डियान बंद स्वतः ही लग जाता है और फेफड़े आपके सुचारू रूप से काम करने लगते हैं। ये अभ्यास ऐसा है। स्त्रियों के वक्षस्थलों व भुजाओं की अतिरिक्त जो चर्बी है उसको घटाने में यह आसन बहुत ही उपयोगी है, प्रभावशाली है। मानसिक स्तर पर प्रभाव समझिए। ये अभ्यास समत्व भाव को विकसित करता हुआ इंद्रियों को नियंत्रित करता है। समत्व भाव, क्योंकि ये इसमें गुण आ रहा है किसका? पर्वत का। पर्वत का गुण इसमें आ रहा है, जिससे आप में समत्व भाव आता है। जैसे सर्दी गर्मी धूप में सब जैसा सम अवस्था में वही पहाड़ टिका रहता है, आगे पीछे नहीं होता। ऐसे ही ऐसी मुद्रा से आपके अंदर भी स्थैर्यम आने लगता है, धैर्यता आने लगती है। तभी कहा आपके अंदर समत्व भाव। इसका प्रभाव मस्तिष्क व मानसिक स्थिरता पर पड़ता है।
मानसिक और आपकी मस्तिष्क दोनों पर पड़ता है। आध्यात्मिक स्तर पर देखें तो प्रणव का ध्यान करने से प्रज्ञा शक्ति जागृत होती है। इस मुद्रा में यदि आप ओम का ध्यान करें, ओम का मानसिक जप करें तो आपकी प्रज्ञा शक्ति जो है वो जागृत होने लगती है। ये प्राण के प्रवाह को मूलाधार से सहस्रार की ओर बढ़ाकर ध्यान की अनुभूति कराता है। पद्मासन से मूलाधार चक्र यहाँ से होकर मस्तिष्क पूरा आज्ञा चक्र को त्रिवेणी संगम से करवाता हुआ राजयोग की प्राप्ति कराता है ये। अतः ये कुंडलिनी जागृत करने में उत्तम अभ्यास माना गया है। देखिए प्रभाव इसके बहुत ज़्यादा हैं। मांसपेशियों पर प्रभाव देखेंगे प्रकार एक का पहले। ये स्थिति आप देखिए, भुजाओं, आपके पेट की और मांसपेशियों किस तरह से मूलतः ये आपकी रीढ़ की हड्डी को खिंचाव देता है, ऐसी ऐसी मसल्स के ऊपर ये प्रभाव छोड़ता है। अब इसी में मांसपेशियों को प्रकार जो दो है आसन का, उसको आपने देखा, इसमें कैसे भुजाएँ आपकी एंकल्स, पिंडलियों के पंजों की, ये सब की सब मांसपेशियाँ, इनके नाम आप अंग्रेजी में, आंग्ल भाषा में याद कर लें। ऐसी ऐसी मसल्स पर ये प्रभाव छोड़ता है। प्रकार तीन जो है उसका आप शरीर पर प्रभाव देखिए, समझिए। जब हम ये बीच में ऐसा अपने हिप्स को उठा के बिल्कुल पाँव सीधे और गर्दन बीचों बीच रखते हैं तो एक माउंटेन की आकृति बनती है, जो आपने प्रारंभ में चित्र देखा था, हमने जब शुरू किया उसी समय। तो ये पूरी कमर की, आपके पाँव की पिंडली, अंजों की, ये सब की सब मांसपेशियाँ और जो अभी आपको लाभ मैंने शारीरिक और मानसिक आध्यात्मिक बताए, उनमें लाभों में इन तीनों आसनों के लाभ उसमें ही है। ऐसा नहीं कि एक आसन का है, इसलिए आसन तीनों के लाभ उसमें आपको बताए गए हैं। अब समझेंगे चक्रों पर प्रभाव इस आसन का। मूलाधार चक्र जो है ये प्रभावित होता है, दूसरा स्वाधिष्ठान और तीसरा आता है आज्ञा चक्र। बार बार आज्ञा चक्र, जब आज्ञा चक्र जब कभी भी आता है तो आप समझ जाइए कि पूरे शरीर में यदि कोई सब चक्रों में, षट चक्रों में, यानी छह ही चक्र हमारे मुख्यतः षट चक्रों में कोई सबसे ज़्यादा प्रभावशाली चक्र है तो वो है आज्ञा चक्र। आज्ञा चक्र पर यदि ध्यान करें तो हमारे समस्त चक्रों के लाभ हमें मिलते हैं। इसीलिए कहा ये अपने आप में एक विशिष्ट आसन बन जाता है। और दूसरा है ग्रंथियों पर प्रभाव। इस आसन का ग्रंथियां, पहले तो मूलाधार और स्वाधिष्ठान से संबंधित जो ग्रंथियां हैं वो आप देख ही रहे हैं, बार बार ये हमारे आसनों में आती हैं। और दूसरा अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रिनल ग्लैंड, और दूसरा है गल ग्रंथियाँ, गर्दन से संबंधित विशुद्ध चक्र के संबंधित जो ग्रंथियाँ बनती हैं, तो ये ग्रंथियाँ बनती हैं। और पीनियल ग्लैंड भी आप कह सकते हैं, हाइपोथैलेमस ग्लैंड भी आप कह सकते हैं, जो आज्ञा चक्र से संबंधित हैं। ये सब की सब इस आसन के नियंत्रण में आती हैं, प्रभावित होती हैं। आसन से पहले हम कौन से अभ्यास करें? पहला है पद्मासन, आप लगाना आना चाहिए। हस्तोत्तान आसन आप पहले अच्छे से करें ताकि आपकी भुजाओं में, कमर में कहीं खिंचाव ना हो। और प्रणाम आसन, आपकी मुद्रा स्पष्टता से बने। ये तीनों आसन आप पहले कर लें तो ये आसन जल्दी से अच्छे से आप कर सकते हैं। आसन के बाद कौन से आसन करें, ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। योग मुद्रासन ये आप करिए, इससे काफ़ी हद तक आपको आराम मिलेगा। कंधों को ढीला छोड़ करके जब करेंगे तो खूब आराम मिलेगा। शिथिल दंडासन में पाँव फैला दें और कंधों गर्दन को ढीला छोड़ दें, खूब आराम मिलेगा। तीसरा है भद्रासन, तो ये आसन भी अपने आप में घुटनों को ठीक करता है, आराम देगा आपको। तो ये आसन तीनों में से कोई भी एक आसन आप जरूर करें इसके अभ्यास के बाद। फिर बात आती है कि सावधानियों की। सावधानियां क्या रखें? ये देखिए, घुटनों के दर्द व शल्य कोई चिकित्सा आपकी हुई है, घुटनों में कोई दर्द है या आपकी उसका कोई शल्य चिकित्सा हुआ है, तो ऐसी स्थिति में ये अभ्यास आप कैसे कर पाएंगे, क्योंकि घुटनों का ही तो काम है, इसमें पद्मासन लग ही नहीं सकता, तो आपको नहीं करना। उरोवेदना, उरोवेदना का आपका होता है या आपके घुटनों में कोई ऐसा ऑपरेशन से नी रिप्लेसमेंट हुए तो भी नहीं करना। साइटिका यानी उरोवेदना साइटिका, कमर से दर्द होता है, पाँव की लेग से रेड कलर की जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, ऐसी हमारी एक साइटिका नाम की नर्व होती है, नाड़ी रहता है, वो पूरा पाँव में दर्द कर देता है, एक तरफा कर देती है, कभी दो तरफा भी हो जाता है। तो ये समस्या हो या मेरुदंड का, कमर का, रीढ़ की हड्डी का ऑपरेशन या अत्यधिक कष्ट, कोई ऐसी समस्या है, ऐसे अभ्यासी को योग प्रशिक्षक के सानिध्य में ही अभ्यास करना है, अपने आप चल करके नहीं करना। विशेष बातों में विशेष बात यह है कि जो साधक पद्मासन न लगा पाए वो सुखासन में भी बैठ सकते हैं। ये सहजता से आपको बोल दिया, पद्मासन नहीं लगता तो आप अर्ध पद्मासन लगा के बैठ जाएं, पूरा नहीं लगे तो, नहीं तो सुखासन में ही बैठ जाएं। अभ्यास के समय सजगता व जागरूकता बनी रहे, अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है, बनी रहे। पर्वत आप देख रहे हैं, इस तरह से पूरा गगनचुंबी होते हैं पर्वत, आकाश को चूमने की ओर होते हैं, इसीलिए पिक्चर के अंदर आपको पूरा चोटी सीधा रखना है, कमर खींच के रखनी है, स्थिर रखना है और सजगता और जागरूकता अपने आप पर बनाकर रखना बहुत ज़रूरी है। अब इसी का हम वीडियो देखेंगे आगे।
अभी हम करेंगे पर्वतासन का अभ्यास, इसका ही वीडियो देख रहे हैं। सर्वप्रथम आपने क्या करना, पद्मासन के स्थिति में आकर के बैठ जाना है। दाएं पांव को फोल्ड किया बाईं थाइस पर, बाएं पांव को फोल्ड किया दाईं थाइस के ऊपर आपने रख करके कमर गर्दन सीधी करके सामान्यतः आपने बैठ जाना है। सबसे पहले श्वास आपका सामान्य है। अब यहीं से अपने हाथों को दाएं से ऊपर उठाएंगे, दाएं बाएं अपनी साइड से श्वास भरते हुए कंधों के समानांतर ला करके रोक देना, श्वास छोड़ देना। हथेलियां आसमान की ओर करेंगे, आपने श्वास छोड़ दिया है। फिर श्वास भरते हुए धीरे धीरे हाथों को ऊपर ले जा करके मिला लेना है। पूर्णतया अंतिम स्थिति में श्वास आप रोक करके रख सकते हैं आंतरिक कुंभक के साथ, या आप अपना श्वास धीरे धीरे छोड़ भी सकते हैं। यह अंतिम स्थिति जो है पर्वतासन की है। और दूसरा प्रकार इसमें यह है, हाथों से इंटरलॉक लगाया आपने और ऊपर की ओर फिर दोबारा से ताड़ासन की भांति हमें खींच देना है। ये भी ताड़ यानी Mountain Pose की स्थिति बन जाती है बैठने के साथ। कुछ आसन हम करते हैं, यही स्थितियां खड़े होकर बनती है और बैठ करके भी पर्वतासन का ये प्रकार दो है। वापिस जब आएंगे, अपने हाथों का इंटरलॉक खोला, फिर श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे दोनों हाथों को साइड से नीचे लेकर के आना है और फिर यहीं से श्वास आपने भर लेना, हथेलियों का रुख नीचे की ओर करके, फिर श्वास छोड़ते हुए हाथों को और नीचे भूमि पर स्पर्श करा देंगे। इसी क्रम से आपको आना और जाना है। और अंतिम में क्या करना, एक एक करके दोनों पांव को बिना जल्दबाजी किए, बिना शीघ्रता के पांव को विश्राम दे देंगे। विश्राम दे करके आप अपने दोनों पांव को सीधा करके रखेंगे। इसी का एक प्रकार है तीन, जो अभी हम उसको भी देखने वाले हैं। प्रकार तीन देखिए पर्वतासन का। सबसे पहले आप इस तरह से पाँव में अंतर लेकर के खड़ा हो जाना है। खड़ा होने के बाद आपने क्या करना, धीरे धीरे थोड़ा आगे की ओर झुकते हुए, श्वास छोड़ते हुए झुकना है और अपने हाथों को एक एक करके आगे भूमि पर रख देंगे और धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। श्वास आपका इसमें सामान्य है, श्वास अंतिम में सामान्य है। इस तरह से आपने अपना बैलेंस बना लेना है कि पूरा शरीर जितना अंतर पाँव में उतना ही अंतर हाथों में, ये बात ध्यान रखना है। और दोनों हाथों के बीच में अपने सिर को अंतिम स्थिति में लेकर आना है और श्वास आपने थोड़ा सा निकाल करके धीरे धीरे ये रखना। और फिर क्या करना है, ये आप देखेंगे एक पर्वतासन की भांति आपकी पूर्ण स्थिति बन जाती है।
और पाँव की एड़ियां धरती पर स्पर्श कराएं और पूरा खिंचाव, हाथों कोहनियाँ सीधी, कमर सीधी। आप देख सकते हैं ये एक पर्वतासन की मुद्रा है, ये भी एक प्रकार है तीन नंबर का। और यहीं से फिर क्या करना, धीरे धीरे जिस तरह से आप क्रम से गए थे उसी क्रम से वापस आना। इस बात का विशेष ध्यान रखना है, जब भी हम आसन करें जिस क्रम से जाएं उसी क्रम से वापस आना। श्वास भरते हुए धीरे धीरे आपने वापस ऊपर खड़े हो जाना है और अंतिम स्थिति में शिथिल दंडासन में आपने विश्राम ले लेना है। अभी हम जानेंगे पर्वतासन से संबंधित कुछ विशेष बातों को। और अभी तक आपने देखा, थ्योरी देखा, वीडियो देखा, और ये पार्ट बहुत ज़रूरी है विशेष बातों का। और त्रुटियां अक्सर हमारी यही होती है और यही एक विशिष्टता होती है, विशेषता होती है योग प्रशिक्षक के अंदर, वो बारीकियों को समझ सकता है, पकड़ सकता है। बाकी आसन तो सभी जानते हैं, सभी करा सकते हैं, और ये गलतियां कहाँ होती हैं ये एक जानना, ये एक प्रशिक्षक का दायित्व होता है, ये हमें आना चाहिए। और ये अभी इसी को, ये पर्वतासन के इसमें तीन टाइप्स रहते हैं और इनको एक एक करके हम समझेंगे। सबसे पहले आप दंडासन में बैठते हैं और फिर हम पद्मासन की मुद्रा में जा रहे हैं। एक एक करके पद्मासन लगाएंगे। पहले आपने अपने दाएं पाँव को फोल्ड करा, उसको रखा और फिर दूसरे पाँव को लगा लिया। पद्मासन हम अच्छे से जानते हैं, कर चुके हैं और किया है। यहाँ ध्यान रखना, एडी से एडी मिला रहे, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। घुटने धरती पर आपके टिके हुए हैं, पर्वत का आधार बनाना है आपने, पूरा नीचे एक। और यहीं से क्या करेंगे, हाथ आपके दाएं बाएं भूमि पर टिके हुए स्पर्श हैं, ये बात ध्यान रखिए, घुटनों पर नहीं है। यहीं से क्या करना, अपने हाथों को ऊपर उठाना है, बिल्कुल समान लेके आना, कमर आपकी सीधी, घुटने भूमि पर टिके हुए हैं, दृष्टि आपने सामने की ओर टिका कर रखना है। इतना सब करने के बाद आपने फिर हाथों की डायरेक्शन ऊपर किया। थोड़ा हथेलियां देखिए, हथेलियां मैंने बदल दिए हैं, हथेलियां ऊपर की ओर कर दी हैं, इसको नज़र दीजिए। फिर क्या करना, आपने धीरे से हाथों को ऊपर उठाना, बाजुएं नोट करिए, बाजुएं कान के स्पर्श, हाथों को देखिए, हथेलियां आपस में मिली हुई हैं, पूरा एक बिंब बन गया है, पर्वत की चोटी की आकृति है, घुटने धरती पर टिके हुए हैं, एड़ियां मिली हुई हैं, कहीं कोई अस्थिरता नजर ना आए। ये स्थिर आसन है और अचल आसन है, पर्वत की भांति स्थिर होता है। और इसी में थोड़ा अंतर क्या होता है, उसको आप देखिए। अंतर क्या करना, आप वापस जिस तरह से गए थे वैसे ही आप आ गए हैं और आने के बाद ये फाइनल जो हमारी मुद्रा थी पर्वतासन की, इस मुद्रा के बाद आपने पार्ट टू में जाने क्या करना, हाथों का इंटरलॉक लगाया। यहाँ थोड़ा परिवर्तन हुआ है भाग दो के अंदर, इसी में पर्वतासन इस तरह से भी होता है। आपने इंटरलॉक लगा करके हथेलियों का रुख जो है आसमान की ओर कर देना है। हथेलियां ऊपर की ओर हैं, नीचे की ओर आपके हाथों का बाहरी ऊपरी हिस्सा है। बाकी सेम बाजुएं कान के स्पर्श, घुटने चिपके हुए, पेट अंदर की ओर है, सीना फूला रहे, साइड में पूरा ध्यान यहाँ पार्श्व पर आपने देना है। ये साइड की मसल्स की जो पक्ष के भाग की जो फेट होती है एक्स्ट्रा, उसको कम करता है। यहाँ इतना ही ध्यान रखना आपने, गलतियाँ पकड़ना हमें, गलतियाँ हमारी कहाँ होती है। फिर जब आप वापस आते हैं उसी क्रम से वापस नमस्कार मुद्रा, हाथों को क्रम से स्टेप टू स्टेप उसी तरह से नीचे ले आना। अब टाइप टू है। टाइप टू के अंदर देखा आपने सीधा खड़ जाना है। यहाँ थोड़ा पोस्चर मेरा आपका कट सकता है, सर कटा हुआ है, चिंता नहीं करना, आप समझ आइए। पाँव में अंतर उतना लेना जितने आपके कंधे हैं, कंधों में जितना अंतर है उतना ही पाँव में ले लेना। ये काम कर लेंगे। फिर क्या करेंगे, भूमि पर आपने हाथों को रखना। अब यहाँ फिर ध्यान दीजिए, ये पाँव में अंतर सेम है, हाथों में अंतर सेम है, सेम सेम आपने अंतर दोनों में एक समान रूप से अंतर दोनों में हाथों में पैरों में रखना। और दृष्टि अभी आगे है मेरी, और ये एक आकृति हम पर्वत की भांति बनाने जा रहे हैं। अब देखिए, अब ये जो सर है मेरा, ये सिर जो है, और ये सेम उसी तरह से अब जिस तरह से हम बैठ करके एक हमने आकृति बनाई थी पद्मासन में हाथों को जोड़ करके, यही काम आपने अब दूसरा हाथों को जोड़ा, बाजुएं कान के स्पर्श हो गई, गर्दन को आगे नहीं लाना, ध्यान रखना, न गर्दन आपका बाहर रहे न अंदर रहे, तो गर्दन बीचों बीच रहे, सामने से कोई देखे तो आपको ये ए ही नजर आएगा, ए ही। इस तरह से कोई आपको यहाँ एक भर दे तो आपको लगेगा दूर से ये पर्वत है, ये माउंटेन ही नज़र आएगा, पर्वत नज़र आएगा। ये ऐसी ही आकृति है, घुटने आपके सीधे, ये आपका पूरा इक्वल बने और ये माउंटेन ऐसे घूम करके आकृति बनती है। तो ये भी एक टाइप हो गया इसी पर्वतासन श्रृंखला में, और गलतियां ना हो जरा भी, और उसी क्रम से जैसे गए वैसे आप वापस आएंगे। और इसी के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार व्यक्त करता हूं। क्यों? क्योंकि आप अंत तक बने रहते हैं, ये आभार उन्हीं के लिए है जो अंत तक वीडियो देखते हैं। धन्यवाद।